बाबा साहब कभी भी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की विचारधारा का समर्थन नहीं करते थे। वो भारत के विभाजन को लेकर भी कभी तैयार नहीं थे। लेकिन जब देश का विभाजन हुआ तब बाबा साहब ने पाकिस्तान के हिस्से में रह रहे हिंदुओं और दलितों को भारत आ जाने के लिए कहा। ऐसा क्यों कहा था बाबा साहब ने? बाबा साहब ने हिंदुओं को ये संदेश दिया था कि मुसलमान कभी भरोसे के काबिल नहीं होते। मुसलमानों को लेकर क्या सोचते थे बाबा साहब, आज हम आपको इसके बारे में बताएंगे। बाबा साहब ने पाकिस्तान में सभी दलित हिंदुओं को किसी तरह से भारत आ जाने के लिए कहा था, क्योंकि उनका मानना था कि भले ही दलित हिंदुओं से अपनी नफरत के कारण मुसलमानों के करीब हैं, लेकिन असल में मुसलमान कभी भी दलितों के दोस्त नहीं हो सकते। बाबा साहब ने साफ तौर पर अपनी किताब पाकिस्तान और पार्टीशन ऑफ इंडिया में कहा था कि मुसलमान कभी भारत को अपना राष्ट्र नहीं मानेंगे, वो कभी देशभक्त नहीं हो सकते हैं, वो केवल अपने धर्म के गुलाम होते हैं, वो केवल अपने धर्म के साथ भाईचारा निभाते हैं। उनकी वफादारी अपने देश के लिए नहीं बल्कि केवल अपने धर्म के लिए होती है। बाबा साहब चाहते थे कि भारत के सारे अल्पसंख्यक पाकिस्तान चले जाएं और वहां से हिंदुओं को भारत भेज दिया जाए। अंबेडकर ये मानते थे कि अगर मुसलमान भारत में रहेंगे तो भारत में कभी भी सांप्रदायिक शांति नहीं होगी, इसलिए अगर धर्म के आधार पर पाकिस्तान बना है तो सभी मुसलमानों को पाकिस्तान भेजना चाहिए। बाबा साहब मानते थे कि इस्लाम को मानने वाले देश के कानून को मानने की बजाय शरिया कानून को देश के कानून से ऊपर मानते हैं और समय आने पर वो देश के कानून को ताक पर रखकर शरिया कानून को प्राथमिकता देते हैं। इसलिए कभी भी दलित मुसलमानों को अपना हितैषी न माने, क्योंकि मुसलमान दलितों का फायदा उठाते हैं, लेकिन जब दलितों को उनकी ज़रूरत होगी तो वो कभी भी दलितों का साथ नहीं देंगे। वो यहाँ तक कि अपने सामाजिक बुराइयों को स्वीकार नहीं करते, ना ही कुप्रथाओं को स्वीकार करते हैं। वो सामाजिक सुधार के भी कट्टर विरोधी होते हैं। उन्हें इस्लामिक विचारधारा के अलावा कुछ नहीं सूझता और इसलिए ये समाज में सुधार के लिए कभी खड़े ही नहीं होते। कम से कम हिंदू समाज अपनी कमियों को मानता तो है, वो समाज सुधार को चाहते तो हैं, लेकिन इस्लाम को मानने वाले रूढ़िवादी सोच में जीते हैं। वो जानते थे कि पाकिस्तान में भविष्य में हिंदुओं का शोषण होगा और इसलिए वो चाहते थे कि वहां रह रहे हिंदू भारत आ जाएं। हालांकि आज पाकिस्तान में हिंदुओं की हालत देखकर बाबा साहब की दूरदर्शिता का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। बाबा साहब अपने विचारों को बेहद खुले तौर पर रखते थे, जो उन्हें सबसे अलग बनाता था। इसलिए केवल उन्हें हिंदू विरोधी कहना गलत होगा। उन्होंने समाज सुधार के लिए पूरा जीवन लगा दिया।